Hello guys, welcome to another video of stock market. Friends, go digit general insurance limited guys, इस ipo का आज डे टू का सब्सक्रिप्शन ओपन होने जा रहा है। जानेंगे लाइव सब्सक्रिप्शन कितना था, डे वन में gmp कितना चल रहा है, लिस्टिंग कितना मिलेगा, अप्लाई करें या फिर नहीं, इन सभी पॉइंट्स को डिस्कस करेंगे। चलिए फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस ipo जो है 15 मई को ओपन होता है, 17 मई कल के दिन क्लोज किया जा रहा है। 2600 वो 14.65 करोड़ का बुक बिल्ड इशू ipo, जिसमें से 1125 करोड़ का फ्रेश इशू और 1489.65 करोड़ का ऑफर फॉर सेल किया जा रहा है। अलॉटमेंट डेट फाइनलाइज किया है ट्वेंटी फर्स्ट मई का, लिस्टिंग डेट है ट्वेंटी थर्ड मई का, एनएसई बीएसई दोनों में लिस्टेड होगा। 258 टू 272 रुपीज़ पर शेयर की प्राइस बैंड, 55 शेयर्स की lot size. ICICI securities, Morgan Stanley India और Axis capital, H D F C bank, double Eiffel securities और नुवामा वेल्थ मैनेजमेंट इसके lead manager, link in time इसके रजिस्ट्रार है। Promoter holding pre issue 83.31% का है। एंकर इन्वेस्टर से 1176.59 करोड़ का फंड रेज कर चुका है। वहीं सब्सक्रिप्शन की बात करेगा तो कंपनी का सब्सक्राइब जो है क्यूआईबी से कोई सब्सक्राइब नहीं हुआ, लेकिन एचएनआई से 0.35 टाइम्स का बहुत ही लो सब्सक्राइब है, 1/3 सब्सक्राइब है, लेकिन रिटेल से 1.5 टाइम का फुल्ली सब्सक्रिप्शन हो चुका है। रिटेल में फुल्ली सब्सक्राइब, लेकिन एचएनआई रिटेल क्यूआईबी से कोई खास सब्सक्राइब नहीं किया है। टोटल 0.37 टाइम्स की सब्सक्रिप्शन देखने को मिल रही है। वहीं अगर हम gmp की बात करेंगे गाइस तो कंपनी का एटीन रुपीज़ का gmp चल रहा है, ट्वेल्व हंड्रेड नाइन्टी रुपीज़ पे लिस्टिंग होने के चांस है और 6.6% का एवरेज लिस्टिंग मिल रहा है, बहुत ही एवरेज लिस्टिंग मिलने जा रही है। बिजनेस दिसंबर 2016 में इनकॉर्पोरेट किया गया था। एक तरह का इंश्योरेंस प्रोवाइडर है जो कि motor insurance, health insurance, travel insurance, property insurance, marine insurance, liability insurance और अदर इंश्योरेंस प्रोडक्ट्स जैसे, अ, कस्टमर्स जो है सो अपने नीड्स के अकॉर्डिंग कस्टमाइज कर सके, उसके लिए जो सो प्रोवाइड करता है, इंश्योरेंस प्रोवाइड करती है। और करंटली कंपनी 74 एक्टिव प्रोडक्ट्स जो सो लॉन्च कर चुका है, टोटल करंटली काम कर रही है सभी बिजनेस लाइंस में। और डेटा बात करेंगे हम लोग 31 दिसंबर 2023 का, जिसमें sixty one thousand nine hundred seventy two partners हो चुका, अचीव कर चुका था, 50, जिसमें इंक्लूड था 58,532 पी ओ एस पीज और अदर्स एजेंट्स। और कंपनी के पास डिस्ट्रीब्यूशन सेंटर्स जो है 24 स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज में है और 473 एक्टिव बॉट्स है जिससे, आ, फंक्शन और पार्टनर्स के लिए टास्क को ऑटोमेट कर सके। करंटली 75 ऑफिसेज के थ्रू इंडिया में ऑपरेट कर रही है। और कंपनी का यहाँ पे अगर देखा जाए तो जो एम्प्लॉय है 3957 टोटल एम्प्लॉयज़ कंपनी में काम कर रहे हैं। फिनेंशियल कंपनी का 21 से 22 तक जो है लॉसेस था, रेवेन्यू भी निगेटिव था 118 करोड़ का, प्रॉफिट लॉसेस था 122 करोड़ का, रेवेन्यू भी 22 में लॉसेस था, निगेटिव में था 293 करोड़ का और लॉसेस था 295 करोड़ का। बट 23 से रेवेन्यू पॉजिटिव की ओर आया, 39 करोड़ का रेवेन्यू है, प्रॉफिट है 35 करोड़ का, प्रॉफिट भी पॉजिटिव में आया। और 9 मंथ्स 24 में 130.8 करोड़ का रेवेन्यू, 129 करोड़ का प्रॉफिट है। मतलब इस कंपनी का जो रिजल्ट है अगर देखा जाए तो कंपनी जो है कोविड पीरियड के बाद से बहुत तेज़ी से इंक्रीज कर, क्योंकि जिस तरह से कोविड के कारण गाइस जो इंश्योरेंस है, इंश्योरेंस का नेसेसिटी बहुत ज़्यादा अवेयरनेस जो है सो राइज किया, इसलिए कंपनी को बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलता गया। और अगर हम कुछ रिस्की पॉइंट की बात करें तो पास्ट में लॉसेस रिपोर्ट कर चुका है, plus mandatory level of solvency margin जो प्रिस्क्राइब किया जाता है इंश्योरेंस एक्ट के आ, अंडर और सब्जेक्ट टू रेगुलेटरी एक्शंस के अंडर, इसके लिए जो है सो बहुत मीट करना पड़ता है गाइस। और सब्जेक्ट टू एक्सटेंसिव सुपरविजन और रेगुलेटरी इंस्पेक्शन के कारण थोड़ा सा रिस्क हो सकता है। रेवेन्यू भी जो है मोटर व्हीकल इंश्योरेंस से बहुत ही मेजॉरिटी रेवेन्यू जनरेट करती है। Risk related to underwriting face कर सकता है और high working capital requirements, negative cash flow past में रिपोर्ट कर चुका है। वहीं ऑब्जेक्टिव की बात करेंगे तो एग्जिस्टिंग बिजनेस एक्टिविटीज़ को अंडर, अपने अंडर लेना चाहती है, स्टॉक एक्सचेंज में लिस्टेड होने से जो बेनिफिट मिलता है वो अचीव करना चाहती है। तो ओवरऑल कंपनी जो है ना कोविड के बाद से बहुत तेज़ी से इंश्योरेंस सेक्टर जो है सो इंक्रीज किया है, जिस जिसके कारण इस कंपनी में जो है इंडिकेट भी किया 23 के फिनेंशियल से। और इसलिए गाइस कंपनी में और भी नए प्रोडक्ट पोर्टफोलियो को जो है सो पोर्टफोलियो को मतलब कि और भी नए प्रोडक्ट पोर्टफोलियो में जो है सो ऐड करने में लगी हुई है। टेक्निकल बेस के साथ नोवल कंपनीज बन चुका है और इसके लिए गाइस ये प्रॉस्पेक्ट्स के रिक्वायरमेंट्स को सूट करती है। और यहाँ पे 23 से बहुत अच्छी ग्रोथ भी देखने को मिला और ब्राइट प्रॉस्पेक्ट भी है, रिसेंट परफॉर्मेंस के अकॉर्डिंग इंडिकेट कर रहा है। अर्निंग के अकॉर्डिंग प्राइस बैंड बहुत ज़्यादा रखा गया है। लेकिन इंश्योरेंस सेक्टर जो है ना इसके मतलब कि इसका मतलब कि इंश्योरेंस सेक्टर का जो अकाउंटिंग है थोड़ा मतलब कि मैनिपुलेशन वगैरह देखने को मिलता मिल सकता है, डिफिकल्ट होता है इसको समझना और इसलिए गाइस थोड़ा सा, लेकिन हाँ, लेकिन अगर देखा जाए तो अगर आप इंश्योरेंस सेक्टर में Investment करना चाहते हैं गाइस तो ये ये एक अच्छी कंपनी है जिसमें आप Investment कर सकते हैं मीडियम टू लॉन्ग टर्म के लिए, या फिर आप इसको अवॉइड कर सकते हैं। तो हम लोग जो है वीडियो कहीं पर एंड करते हैं। अगर कोई डाउट है कमेंट बॉक्स में पूछे, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।